Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. स्वागत है आप सबका। स्टार्ट करने वाले हैं पार्ट टू, जिसमें कि हम पढ़ेंगे general knowledge and current affairs. किसके लिए भाई? तो केंद्रीय विद्यालय संगठन 2018 का ये पेपर है, KVS 2018 का जो पेपर हुआ था। इससे बहुत ज़्यादा आइडिया मिलेगा कि आखिर किस तरीके से ये पेपर को हमको सॉल्व करना है और आने वाला पेपर किस स्ट्रेटजी को लेकर हम सॉल्व कर सकेंगे। तो ये जो पेपर है 2018 का, देखिए इसको आगे कराने के पहले मैं आपको कुछ चीज़ें जो मैंने इस पेपर को देख करके मैंने एनालिसिस की है कि नंबर वन जो है इसका, ये जो पेपर जो बहुत आम पेपर नहीं आया था, पेपर काफ़ी डिफिकल्ट था। मतलब भाई जीके तो पूछा गया है, स्टैटिक जीके जो पुराना कुछ जीके होता है उसके दो चार क्वेश्चन डाले गए हैं। साथ ही करंट अफेयर्स जो आया है बहुत ही तगड़ा करंट अफेयर्स इसमें पूछा गया है। ओके, मतलब करंट अफेयर्स भी ऐसा कि इंटरनेशनल खबरों तक में इसमें भाई जैसे आतंक मचा दिया गया। देखो पहली क्वेश्चन देखो, पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है वो कह रहा है कि the introduction of the economic and political reforms, ठीक है ना, introduction of economic and political reforms, reform policies of perestroika is associated with which of the following political leader. English में तो क्वेश्चन बड़ा टफ समझ में आ रहा है, अगर इसको हिंदी में पढ़ा जाए इस क्वेश्चन को तो मैं एक बार हिंदी में भी इसको पढ़ देता हूँ। देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन हिंदी में। तो हिंदी में लिखा है कि पेरेस्ट्रोइका की आर्थिक और राजनीतिक सुधार नीतियों का आरंभ निम्नलिखित में से किस राजनीतिक नेता के साथ जुड़ा है। तो ये कोई रशियन नेता है पेरेस्ट्रोइका। अब इनका कह रहा है कि इनका जो जुड़ाव है किसके साथ है, तो इनका सही आंसर है मिखाइल गोर्बोविच, गोर्बोचेव। ओके, इनका जो करेक्ट आंसर है वो क्या था, मिखाइल गोर्बोचेव, ठीक है ना। सभी लोग देखा क्वेश्चन को क्या लगाया, देखा कि भाई साहब यहाँ पर व्लादिमीर पुतिन है, तो हर किसी ने व्लादिमीर पुतिन ही आंसर लगाया, मगर करेक्ट इसका आंसर है मिखाइल गोर्बेचेव। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आता है कि when did the sustainable development goals come into the effect, मतलब कि धारणीय, धारणीय मतलब परंपरा, धारणीय ही बोलेंगे, सस्टेनेबल परम डेवलपमेंट है ना, धारणीय सस्टेनेबल, सस्टेनेबल को हिंदी में धारणीय बोला जाता है, विकास लक्ष्य कब से प्रभाव में आए। ओके, तो सस्टेनेबल गोल डेवलपमेंट की स्कीम जो है कब से प्रभाव में लाई गई, ये लाई गई, बताइए कब से लाई गई, ये जनवरी 2016 से प्रभाव में लाई गई। ओके, तो ये भी करंट अफेयर्स का ही क्वेश्चन था, ये भी क्वेश्चन जो आया था करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था, क्योंकि उस समय 2018 चल रहा था, तो 2016 तक के क्वेश्चन देखो भाई कितने पीछे के क्वेश्चन पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं, which in which population interaction both the species benefit. कह रहा है कि बताइए कौन सा पॉपुलेशन इंटरेक्शन होता है जिसमें दोनों ही प्रजातियों को लाभ होता है। ओके, तो इसमें करेक्ट आंसर क्या होगा, म्यूचुअलिज्म, मतलब आस पड़ोस की बात जो होती है आपस में मिल करके, है ना। कम्युनलिज्म भाई जातिवाद एक नुकसानदायक होता है, बाकी देखें कंपटीशन भी थोड़ा खतरनाक है। तो म्यूचुअलिज्म जो होता है जिसमें सहयोग की भावना हुआ करती है वो क्या होता है, दोनों के लिए सहायक हुआ करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, question number twenty four, which among the following has the world largest solar park, where where इसमें बता रहा है कि सबसे बड़े सोलर पार्क का उद्घाटन हाल में ही किया गया है तो 2018-18 की खबर होगी। सबसे बड़ा सोलर पार्क इंडिया का कहाँ है? कर्नाटका में है। ओके, आप लोग चेक कर लीजिएगा कि रिसेंटली कोई सोलर पार्क इससे बड़ा बन गया क्या। पुरानी 2018 की जो बात है, वहाँ पर सोलर पार्क सबसे बड़ा कहाँ था? कर्नाटका में था। ओके, तो ये तो स्टैटिक जीके का क्वेश्चन हो गया। चलिए अगला question, which of the following settlement pattern is likely develop plain fertile agriculture region. हाँ तो ये तो स्टैटिक जीके हो गया। निम्न में से कौन सा बस्ती पैटर्न जो है समतल उपजाऊ कृषि क्षेत्र के रूप में विकसित हो सकता है? तो भाई समतल है, उपजाऊ है कृषि क्षेत्र के रूप में कैसा पैटर्न है? तो इसका करेक्ट आंसर है आयताकार पैटर्न के रूप में आप जो है समतल उपजाऊ कृषि क्षेत्रों को विकसित कीजिए, बहुत बढ़िया रहेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, 2018 का एशियाई खेलों का बैडमिंटन रजत पदक, तो उस समय भाई पीवी सिंधु छाई हुई थी, साइना नेहवाल चली गई थी तपाई से तेंगजिंग और सैयद मोदी। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है? पीवी संधु, सिंधु। ओके <clears throat> चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 27 कि निम्नलिखित में से किसे हाल में प्रतिष्ठित सम्मान मैन बुकर प्राइज की पचासवीं जयंती के उपलक्ष्य में विशिष्ट golden man of the Booker prize दिया गया है? कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइए कि बुकर प्राइज किस क्षेत्र में दिया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है, देखिए इसका करेक्ट आंसर है क्या? इसका आंसर है माइकल मिशेल ओंडजी, मिशेल ओंडजी। और मैं आपको बता दूं जो बुकर प्राइज हुआ करता है वो मतलब किताबों, साहित्य वगैरह के क्षेत्र में दिया जाता है। ओके, राइटर्स के लिए दिया जाता है बुकर प्राइज। चलिए तो ये हो गया क्या, माइकल ओंडे ओंडेजी बुकर प्राइज इस बार का, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, कुछ प्राइज़ वगैरह के बारे में पढ़ करके चले जाइएगा। मतलब इस बार भी जो है कुछ ना कुछ प्राइज़ जो इंपॉर्टेंट प्राइज़ बटे हुए हैं वो आएंगे, और एक नंबर भी इस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो मैं आपको बता दूं कि करंट अफेयर्स में इस बार के क्या पढ़ के जाएंगे, प्राइज़ जरूर पढ़ के जाएंगे कि जैसे कि ज्ञानपीठ पुरस्कार हो गया, ओके, इस बार का ज्ञानपीठ किसे मिला है, इस बार का बुकर पुरस्कार किसे मिला है, ग्रामी अवार्ड किसे मिला है। तो इस बार के आप थोड़े से ही प्राइजेस वगैरह पढ़ करके चले जाइएगा जो कि इंपॉर्टेंट है। चलिए अगली बात करते हैं, अगली बात करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, ब्राउन एजेंडा के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो भाई ब्राउन एजेंडा कोई स्कीम है, कोई योजना होगी, है ना, किसी प्रकार का एजेंडा है, इसके बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है। तो कह रहा है ब्राउन एजेंडा का संबंध शहरी और औद्योगिक क्षेत्रों के पर्यावरण की समस्या से है। ब्राउन एजेंडा अंतः पीढ़ियों में समानता के महत्व को देता है। ब्राउन एजेंडा का संबंध प्रदूषण, कचरा निष्पादन, शुद्ध पेयजल, प्रवासन और आवास जैसी उपलब्धता जैसी समस्याओं में से। ब्राउन एजेंडा शहरी गरीबों की स्थानीय समस्याओं और वंचितों से जुड़ा हुआ है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका correct answer option number two. जो ब्राउन एजेंडा है वो अंतः पीढ़ियों की समानता को महत्व देता है। इक्वलिटी नाम की कोई बात नहीं कही गई ब्राउन एजेंडा में, ये तो भाई साहब पॉल्यूशन पॉल्यूशन के मुद्दों से जुड़ा होकर काम करता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number twenty nine, who moved the objective resolution जो है which stated the aims of the constituent assembly. भाई साहब देखिए, संविधान सभा के उद्देश्यों का उल्लेख करने वाले उद्देश्य की प्रस्तावना कौन लेकर के आया था? ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, ओके, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लेकर के आए थे मतलब संविधान सभा में पेश किया गया था। संविधान सभा के उद्देश्यों का उल्लेख करने वाली उद्देश्य प्रस्तावना, ओके? तो मतलब कि संविधान सभा के ऑब्जेक्टिव क्या है, इसके मसौदे को लेकर किसने प्रस्तुत किया था? ऑप्शन है N N Rao, B R Ambedkar. तो भाई साहब देखिए, ये थे राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने इसको प्रस्तुत किया था, ठीक है ना? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। One of the following true about the Harappan script, Harappian लिपि के बारे में कौन सा सत्य है? तो भाई साहब देखिए क्लियर दिख रहा है option number three, it is the pictoria pictore pictographic script, मतलब कि यह जो है चित्रलेख लिपि है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, ये तो हो गया भाई साहब, ये दोबारा आ गया, अच्छा चलो इसको उड़ा देते हैं, ठीक है, ओके। तो इस तरीके से यहाँ पर पूरे ही क्वेश्चन कर लिए हम लोगों ने, पूरे के पूरे दस क्वेश्चन यहाँ पे हो चुके हैं, ओके, सारे के सारे क्वेश्चन हो गए। तो आपने देखा कि जीके में क्या किस तरीके का जीके आ रहा है, जीके में रिसेंट थोड़ा सा तैयार करके जाइए आप लोग, ओके। जीके में जो करंट अफेयर्स है, जो पुराना वाला जो पेपर आया है उसके हिसाब से ये पता चलता है कि भाई साहब आप करंट अफेयर्स थोड़ा सा पढ़ करके जाइए, ओके। एक क्वेश्चन किससे आने वाला है, संविधान से एक क्वेश्चन रहेगा, पुराना वाला जो संविधान से एक क्वेश्चन रहेगा। एक क्वेश्चन थोड़ा सा एग्रीकल्चर साइड को टच किया है, एक क्वेश्चन आपका एग्रीकल्चर साइड को टच किया है, और, और क्या है, और बाकी के आपके करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है। और अवार्ड एंड प्राइस भूलिएगा नहीं, award and prize, okay, award और प्राइस के बारे में भूलना नहीं है। तो इस तरीके का ये पेपर आपको यहाँ पे समझ में आया है, ओके। तो हमें आज्ञा दीजिए, जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत नमस्कार, धन्यवाद।